सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल यूमी ऑन यूट्यूब को। और यहीं बगल में बेल का आइकन है जिसे आप प्रेस करेंगे तो मेरे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। और फिर वीडियो के नीचे स्लाइड करके आप जब सबसे नीचे पहुंचेंगे तो ये है कमेंट बॉक्स जहाँ पे आप अपने कमेंट लिख सकते हैं। ये आप देखिए, जैसे औरों ने कमेंट्स दिए हैं, आप भी अपने कमेंट्स दे सकते हैं। और यहाँ पे सब्सक्राइब के बगल में आप देख रहे होंगे मेरे चैनल का लोगो है और नाम भी लिखा हुआ है। तो इसे प्रेस करेंगे आप तो मेरे चैनल के होम पेज पे पहुँच जाएँगे आप, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और यहीं से आप मेरे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। मेरा दूसरा चैनल दिव्या व्लॉग्स है, जिसमें मैं अपने व्लॉग्स अपलोड करती हूँ। तो अगर आप चाहें तो यहीं से सब्सक्राइब कर लें या फिर आप लोगों को प्रेस करके चैनल पे जाके वीडियो देख सकते हैं और फिर लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर सकते हैं।
आप आसानी से देख पाएँ। और साथ में बेल का आइकन प्रेस करना, बेल का आइकन प्रेस करना।
Hello friends, welcome back to my channel you me on YouTube. मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त दिव्या। तो सबसे पहले अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लें मेरे चैनल को। तो चलिए फ्रेंड्स, आज मिल के बनाते हैं कुछ चटपटा सा। आज हम बनाएंगे सूखे मटर छोले की सब्ज़ी, यानी जिसे कहीं-कहीं रगड़ा भी कहा जाता है। और ये चाट की मेन इंग्रेडिएंट होती है, इसी से चाट वगैरह बनती है। तो आप चाहें तो इसे सूखे सूखे बना के इस तरीके से लटपटे बना के इसकी चाट भी बना सकते हैं, चाट की तरह खा सकते हैं और नाश्ते के रूप में दे सकते हैं, और मेहमान को सर्व कर सकते हैं इसके ऊपर प्याज वगैरह डाल के, चाट मसाला डाल के, या फिर इसमें तरी लगा के इसकी सब्ज़ी बना सकते हैं। और स्टीम्ड राइस, पराठे, रोटी, पूरी के साथ भी खा सकते हैं। किसी भी तरह खाएं, ये बहुत ही टेस्टी और यम्मी लगती है और इसको बनाना भी बहुत ही आसान है। तो चलिए मिलके बनाते हैं सूखे मटर की सब्ज़ी। तो सूखे मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 300 ग्राम के करीब मटर और इसे मैंने धो के दो तीन सीटी लगा ली है मैंने इसको। और थोड़ा सा मैंने इसमें हल्दी भी डाला था। और साथ में लेंगे हम, मैंने यहाँ पे दो तीन प्याज चॉप कर लिया है, तीन टमाटर चॉप कर लिया है, दो तीन चम्मच छोटे चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है और तीन हरी मिर्चें हैं। तो मिर्च आप अपने हिसाब से डालें। सूखे मसालों में मैंने लिया है एक छोटी चम्मच हल्दी का, दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर है, एक से थोड़ी कम आधी छोटी चम्मच मिर्च पाउडर है, जीरा पाउडर है एक छोटे चम्मच और दो छोटे चम्मच गरम मसाला है। और साथ में हम लेंगे हींग दो चुटकी और थोड़ा सा हम लेंगे अमचूर पाउडर, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और साथ में हम लेंगे, ये मैंने जीरा लिया है, एक छोटे चम्मच जीरा लेंगे, दो से तीन लौंग लेंगे और दो छोटी इलायची और दो से तीन हम तेज़पत्ता लेंगे।
तो सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे और एक बड़ा सा पैन रखेंगे जिसमें हमें छोले बनाने हैं और इसमें हम तेल डालेंगे और तेल के गर्म होने पे सबसे पहले हम सारे खड़े सूखे मसाले इसमें डाल देंगे और हल्का सा उनको फ्राई करके फिर हम फटाक से इसमें प्याज भी डाल देंगे और प्याज को भी हम भून लेंगे तब तक जब तक कि उसका कलर थोड़ा चेंज ना हो जाए और वो हाफ़ डन ना हो जाए, यानी कि लाइट ब्राउन हमको करना है प्याज को, बिल्कुल ब्राउन नहीं करना है हमें। देखिए इस तरीके से। तो इस समय पे हम अदरक लहसुन का जो पेस्ट हमने रखा है वो हम डाल देंगे और ये पेस्ट डालने के बाद थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि ये जल ना जाए। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैंने पानी ऐड कर दिया, ये मेरी आदत है, जब भी मैं अदरक लहसुन का पेस्ट डालती हूँ या सूखे मसाले तो थोड़ा सा पानी ऐड कर देती हूँ। तो आपको भी अगर ठीक लगे तो आप फॉलो करें। तो ये मैंने दो तीन मिनट तक भुना और इसकी महक निकल गई कच्ची अदरक लहसुन की। तो फिर हम इसमें सारे सूखे मसाले ऐड करेंगे, जैसा कि मैंने बताया हल्दी, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और मिर्च पाउडर हम यहाँ पे डालेंगे और गरम मसाला हम बाद में डालेंगे। तो ये सूखे मसाले डालें जब भी आप, तब उस समय भी आप एक से दो छोटे चम्मच पानी ऐड कर दें ताकि ये मसाले जलने ना पाएँ और इससे सब्ज़ी का रंग और स्वाद ख़राब ना होने पाए। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है और इसको भी हम लोग ज़्यादा नहीं भूनेंगे, बस एक मिनट तक भूनेंगे। उसके बाद हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैंने तीन टमाटर लिया है, छोटे-छोटे उसको चॉप कर लिया है। आपको बहुत खट्टा पसंद है तो आप चार टमाटर भी डाल सकते हैं इसमें। और इसको भी हम तब तक भून लेंगे, भूनना नहीं है इसको, हम थोड़ी देर तक ढक के पकाएंगे ताकि ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। तो इसके लिए हम इस पर एक ढक्कन लगा देंगे और इसको एक डेढ़ मिनट तक हम ढक के पका लेंगे जब तक कि ये थोड़ा सा सॉफ्ट ना हो जाए। तो ये सॉफ्ट हो गया है टमाटर यहाँ पे देखिए। तो इसको हम थोड़ा सा खोल के इसी तरीके से भूनेंगे ताकि महक निकल जाए, एक जो टमाटर की महक होती है वो निकल जाए। तो इस तरीके से हम कुछ सेकंड तक इसको इसी तरीके से भून लेंगे और यहाँ पे हम ऐड करेंगे ग्रीन चिली। मैं इस समय ऐड कर रही हूँ ताकि ये देखने में सुंदर लगे, इसका जो कलर है वो स्पॉइल ना हो। तो देखिए हरी हरी सी बहुत अच्छी लगती है। इस अगर मैं पहले ही डाल देती तो अब तक इसका ये कलर ना होता।
तो इसीलिए मैंने इसको बाद में डाला है ताकि इसका जो ग्रीन ग्रीन कलर है वो बरकरार रहे और देखने में सुंदर लगे सब्ज़ी। तो एक दो मिनट तक मैंने चलाया इसको, उसके बाद मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ गरम मसाला, दो चम्मच के बराबर है। आपको बहुत मसाला पसंद नहीं है तो आप एक ही चम्मच डालें, लेकिन छोले वगैरह में दो छोटे चम्मच तो गरम मसाला पड़ ही जाता है। और गरम मसाला जब भी डालें तो दो से तीन मिनट तक आप ज़रूर भूनें ताकि उसका टेस्ट और और भी अच्छा आए। अब मैंने इसमें छोले ऐड कर दिए मटर, और इसको हम अच्छी तरीके से मिला लेंगे ऊपर नीचे करके। तो मटर आप देख रहे हैं मैंने बहुत ज़्यादा गलने नहीं दिया है, नहीं तो वो बिल्कुल टेस्टलेस हो जाता है, पता ही नहीं चलता कि मटर की सब्ज़ी है या मटर की चटनी है। तो इसीलिए मैंने थोड़ा बैलेंस रखा है। और इसी समय पे हम यहाँ पे हमने अब तक सॉल्ट ऐड नहीं किया था, तो हम सॉल्ट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे, क्योंकि हमने मटर उबालते समय भी नमक डाला था। थोड़ा सा मैं धनिया डाल रही हूँ। हर सब्ज़ी में धनिया हम जब ऐड कर देते हैं तो उससे स्वाद थोड़ा सा और इन्हेंस हो जाता है। तो आप मुझे ये कई बार देखेंगे मैंने बार बार धनिया ऐड किया है, क्योंकि जब भी छोले मटर बनते हैं उसमें धनिया बहुत अच्छी लगती है, धनिया पत्ती। तो आप चाहें तो ऐसे भी खा सकते हैं जैसे इस समय है चाट के रूप में, इस पर प्याज वगैरह डाल के। लेकिन मुझे ये सब्ज़ी के रूप में खाना है चावल और पराठे के साथ। तो मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ और ये वही पानी है जिसमें मैंने मटर को बॉईल किया था। तो जो एक्स्ट्रा वाटर बच गया था वो मैंने संभाल के रख दिया था और मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। मैं कोई भी अलग से पानी ऐड नहीं कर रही हूँ इसमें। और फिर से मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ती इसमें डाला और यहाँ पे हम ऐड करेंगे अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर से बहुत ही अच्छा टेस्ट हो जाता है। जब भी छोले या मटर जैसी कोई भी चीज़ हम बनाते हैं तो जब तक उसमें कुछ खटास ना पड़े तब तक मज़ा ही नहीं आता। तो ये ज़रूरी है, अगर ना हो तो आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। और ये पहले से ही पकी हुई है तो बस दो से तीन मिनट तक केवल मैंने इसको पकाया है सिम पे। और दो तीन मिनट के बाद मैंने ये ढक्कन हटाया तो ये छोले मेरे तैयार हैं। और इससे ज़्यादा मुझे इनको नहीं पकाना है। तो ये छोले बन के तैयार है और मैंने थोड़ी सी धनिया पत्ती फिर से इसमें डाल दी है। तो इसे आप स्टीम्ड राइस पराठे के साथ, पूड़ी के साथ खाएं, या तो तुरंत खाएं या थोड़ी देर ढक के रख दें, उसके बाद फिर से खाएं। तो देखा आपने, लाजवाब छोले तैयार हैं, मटर के छोले, मटर की सब्ज़ी।
तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन प्रेस कर दें और बहुत अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स और अपने फैमिली में इसे शेयर भी कर लें। लेकिन सबसे पहले मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी रेसिपीज़ मैं आप लोगों के लिए ला सकूँ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक stay tune, stay healthy and keep watching my videos. Thank you so much for watching. Bye bye.